हेलो डियर स्टूडेंट्स, आइए आज की क्लास में डिस्कस करते हैं CG-VYAPAM AGRICULTURE TEACHER के इंग्लिश के सेक्शन में दिया गया एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक नंबर्स। अब बच्चा जब सबसे पहली बार अपने सिलेबस को देखता है तो उसको लगता है अरे यार क्या ये मैथ्स का टॉपिक तो नहीं है जो इंग्लिश में गलती से आ गया है। जी नहीं, number is a topic of English only. Numbers basically noun का यानी कि संज्ञा का एक प्रकार होता है जिसे हम अगर पूरा पढ़ें तो वो नंबर नाउन्स कहलाते हैं। आइए पढ़ लेते हैं कि ये नंबर नाउन्स क्या होते हैं और उसके बाद कुछ बड़े ही इंपॉर्टेंट रूल्स आप सभी के साथ डिस्कस करूंगी। करीबन दस रूल्स हैं जो कि आपको हेल्प करेगा किसी भी सिंगुलर शब्द को किसी प्लूरल शब्द में चेंज करने में। तो सबसे पहले तो भैया जान लेते हैं कि संज्ञा यानी कि नाउन होता क्या है। बचपन से एक रटी रुटाई डेफिनेशन आप पढ़ते आए हो कि जो नाउन होता है it is a naming word. Naming word से क्या मतलब है? It is the name of a place, किसी जगह का नाम, किसी पर्सन का नाम, जैसे कि मैं एक इंसान हूं, मेरा नाम होगा कुछ, that is also a noun. या किसी चीज का नाम भी क्या कहलाता है? नाउन यानी कि संज्ञा। सो आइए शुरू करते हैं नंबर नाउन्स के दो टाइप, सिंगुलर एंड प्लूरल। वैसे परिभाषा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम में परिभाषा तो पूछी नहीं जाएगी, बट फिर भी एक बार पढ़ लिए रहो कि सिंगुलर नाउन्स क्या होते हैं और प्लूरल नंबर नाउन्स क्या होते हैं। जहां तक सिंगुलर नंबर्स की परिभाषा जाती है, the noun stand for only one person, animal and thing. किसी भी एक इंसान का नाम, एक जानवर का नाम, किसी एक चीज का नाम सिंगुलर नंबर नाउन कहलाता है। वहीं अगर एक से ज्यादा लोगों का या एक से ज्यादा जानवरों की बात हो रही हो या एक से ज्यादा चीजों की बात हो रही है तो वो क्या कहलाएगा? Plural number noun. ये तो हो गई बिल्कुल बेसिक सी चीज, हर बच्चा जानता है सिंगुलर का मतलब, प्लूरल का मतलब। अब आइए पढ़ लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स जो कि आपको बहुत हेल्प करेंगे जब आपको सवाल पेपर में दिए जाएंगे कि इसका सिंगुलर शब्द क्या होता है। तो सबसे पहला रूल, सबसे बेसिक रूल होता है नंबर नाउन्स के अंदर। आइए मैं आप सभी के लिए पढ़ देती हूँ रूल नंबर वन। क्या कहता है भैया रूल नंबर वन? जरा जोर से पढ़ेंगे साथ में और सीखेंगे इस रूल को। कहता है ये रूल की most nouns form their plurals by adding s in the end. बिल्कुल सही, ज्यादातर नाउन्स जो है इनके जब आप प्लूरल बनाते हो तो शब्द के अंत में हम अक्सर प्लूरल कैसे बनाते हैं? एस जोड़ करके। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास बैट है, बल्ला। अब बैट जो है ये सिंगुलर शब्द है, इसका प्लूरल कैसे बनता है? बैट के अंत में आपने एस लगा दिया, बन गया इसका प्लूरल शब्द बैट्स। और कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। चेयर, चेयर का प्लूरल कैसे बना? चेयर के अंत में आपने एस जोड़ दिया, बन गया चेयर्स, प्लूरल फॉर्म हो गया।
नेक्स्ट, कैप। कैप का प्लूरल क्या होगा भाई? अंत में एस लगा दो ना, बन गया कैप्स, हो गया उसका प्लूरल। चौथा और आखिरी एग्जाम्पल, हालांकि ये सबसे बेसिक रूल होता है, इतना आसान सवाल भी नहीं आएगा, लेकिन जब हम पढ़ रहे हैं एक फ्लो में तो हर चीज छोटी सी छोटी भी जाननी जरूरी हो जाती है। हैट यानी कि टोपी, अंत में इसका प्लूरल बनाना है, लगा दो एस शब्द के अंत में, बन जाएगा हैट का प्लूरल यानी कि hats. So this was rule number one, जहां पर हमने ये सीखा कि अक्सर किसी शब्द का जब हम प्लूरल बनाते हैं तो एक कॉमन सा रूल होता है कि उस शब्द के अंत में आप क्या लगा देते हो, एस लेटर लगा देते हो और हमारा प्लूरल शब्द बन जाता है। नेक्स्ट शब्द पर आ जाते हैं, सॉरी रूल पर आ जाते हैं, रूल नंबर टू। आइए मैं आप सभी के लिए पढ़ देती हूं और फिर कुछ एग्जाम्पल से सीखेंगे ये रूल नंबर टू कैसे यूज किया जाता है। रूल नंबर टू कहता है कि nouns that end in C H, C H ठीक है भाई, या फिर एस एच, ओके, या फिर एस, या फिर एस एस, या फिर एक्स, इन सारे एंड लेटर्स की बात हो रही है। ऐसे सारे नाउन्स जिनके अंत में C H, S H, S, double S या एक्स आता हो, इनका अगर आपको प्लूरल बनाने के लिए कहा जाए पेपर में तो आपको क्या करना है, आपको इनके प्लूरल बनाने के लिए इन सारे शब्दों के अंत में क्या जोड़ते जाना है, E S, E S, E S ऐसे जोड़ते जाओगे, चाहे वो शब्द सी एच पर एंड करे, एस एच पर एंड करे, एस पर, डबल एस पर या फिर एक्स पर। आओ कुछ एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। देखो बेंच, बेंच के अंत में सी एच लेटर जुड़ा है और हमने अभी क्या सीखा कि किसी शब्द के अंत में अगर सी एच है तो इसका प्लूरल बनाने के लिए शब्द के अंत में ला करके क्या जोड़ देना, ई एस जोड़ देना, बन गया इसका प्लूरल बेंचेस। साथ ही साथ हमने ये रूल केवल सी एच शब्दों के लिए नहीं सीखा है, बल्कि ऐसे सारे शब्द जिनके अंत में एस एच लग रहा हो, डिश, इनके भी प्लूरल बनाने के दौरान ये जो एस एच लेटर है वो रिप्लेस हो जाएगा ई एस से और बन जाएगा ये शब्द डिशेस। तीसरा एग्जाम्पल आते हैं बस। बस का प्लूरल क्या बन गया भाई, बसेस। और देखो हमारे रूल में था कि अगर किसी शब्द का अंत हो रहा है एस लेटर से तो इसका प्लूरल बनाने के लिए अगर कहा जाए तो आप क्या जोड़ दोगे, अंत में ई एस जोड़ दोगे और उसका प्लूरल बन आएगा। कुछ और एग्जाम्पल्स हैं और उसके बाद हम नेक्स्ट रूल पर आ जाएंगे। हमने साथ में ये भी सीखा था कि किसी शब्द के अंत में अगर डबल एस लग रहा है तो इसका भी प्लूरल जो होगा वो ई एस जोड़ करके बन जाता है, बन गया क्लास का क्लासेस। लास्ट एग्जाम्पल है बॉक्स। बॉक्स हमने अभी जस्ट पढ़ा था कि अगर किसी शब्द के अंत में एक्स आ रहा है और इसका प्लूरल बनाने कहा जाता हो तो आप क्या जोड़ देना अंत में ई एस, बॉक्स का बन गया boxes. I hope this is very easy. ये रूल्स अगर आपको याद हैं और अगर आपने करीबन करीबन 50 से 60 सवालों का प्रैक्टिस किया है, देन I am sure कि व्यापम में सिर्फ AGRICULTURE TEACHER की मैं बात नहीं कर रही हूँ, आप कोई भी एक्सवाइजेड एग्जाम दोगे डेफिनेटली आप सॉल्व करके आप।